Hello student, आज हम करेंगे 9th class में chapter 2nd Chapter 2 जो अब वो क्या है? Polynomial है Polynomial Polynomial में जो poly है उसका meaning होता है many और जो nomial है उसका meaning होता है terms यानि की many terms many terms का meaning क्या है ऐसी काफी साही terms को मिला कर जोग बनता हो क्या होती है Polynomial होती है many terms के अंदर हमारे पास one term second यानि की two terms three terms and higher degree terms higher degree terms जो यह three terms है इनका एक type से नाम हमें पता होता है और जो higher terms या higher degree के अंदर जो आती है उन्हें हम polynomial के coding जानते हैं जो one term है उससे हम कहते हैं monomial जो second है उससे हम कहते हैं binomial जो third है उससे कहते हैं trinomial जैसे के नाम से पता है mono mono का meaning होता है one by by का meaning क्या होता है two और try का meaning होता है three और इससे जा रहा होती है उन्हें higher degree और polynomial के अंदर count किया जाता है अब monomial के अंदर कोंगों से term आती है वो आती है जिसके अंदर one term हो for example seven है जैसे x है five x है five x यानि एक single term है और हम ले सकते हैं fourteen x के ले सकते हैं ये सबी कहा है single terms है तो जो किसम हैगे monomial में आएगी binomial के अंदर आती हैं जिसके अंदर two terms होती है two terms का meaning है seven plus x four x के प्लस five x four x प्लस में seven x के इसमें कहा है सबी में two two terms है इसका meaning के ये binomial terms है trinomial के अंदर जिसके अंदर three term आती हो four x plus five y plus में z four x के अंदर प्लस five y plus में two ये क्या three जिसके अंदर के है three terms है इसका meaning के ये trinomials है और इससे जादा वली terms है जैसे कि four plus x plus y plus z ये किस में आ रहती है प्लिनोमिल में आ रहती है यानि कि एक हो या एक से जादा जो भी term होती है वो सभी किस में आती है प्लिनोमिल में आती है now अब हम करेंगे zero of polynomial zero of polynomial zero of polynomials क्या होता है कि let px is a polynomial px के एक polynomial है जिसमें p a equal to zero we can say that a is zero of polynomial polynomial of px इसका meaning क्या हुआ कि px कोई भी एक polynomial है जब हम x की जगें a पुट करें और वो value zero हो जाए और वो value के आजए zero के equal आजए तब हम कह सकते हैं कि जो a है न वो कह है zero of polynomial है for example हम px ले लेते हैं 5 plus में x ले लेते हैं 5 plus x अब यहां पे हमें x की एक ऐसी value put करनी है जिससे यह value क्या हो जाए zero आ जाए यानि कि x की जगा हम क्या ले ले minus का 5 ले ले x की जगा minus का 5 put करे तब यह value क्या बन जाएगे मारे पास अब जो x है उसका हम मान लेते है a equal to यह हो जाएगा 5 equal to तो क्या value बनेगे 5 minus 5 तो क्या value आगी p x equal to 0 आगया p x equal to 0 अब यहां पे x की जगा हमने यह मान और एक ही value कह लिए हमने minus के 5 लिए तो अब हम कह सकते हैं कि minus जो 5 है is 0 of polynomial p x यानि कि x की या a की एक एक ऐसी value जिससे जो p x है वो क्या हो जाए 0 की equal आ जाए p x जो है वो 0 की equal आ जाए तो उस value को हम क्या कहेंगे 0 of polynomial कहेंगे